नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको शिक्षा शास्त्र के एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का हेडिंग बना करके दिखाऊंगा और बताऊंगा कि हेडिंग कैसे बनाया जाता है। तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा जो कि ba exam में काम करेगा। तो ये देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और प्रश्न का हेडिंग बना करके सीखते हैं। दोस्तों ba exam में किसी भी क्वेश्चन का हेडिंग बनाने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ना है और पढ़ करके समझने की कोशिश करना है कि क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा जा रहा है, क्योंकि जब तक आप क्वेश्चन को पढ़ेंगे नहीं, समझेंगे नहीं, तब तक न तो आप उस क्वेश्चन का हेडिंग बना पाएंगे और न ही आप उस क्वेश्चन का आंसर लिख पाएंगे। तो सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ना है और पढ़ करके समझना है। उसके बाद दूसरे स्टेप में क्या करना है कि क्वेश्चन के अंदर देखना है कि कौन कौन से पॉइंट दिया हुआ है जिसका इस्तेमाल करके आप हेडिंग बनाएंगे। जैसे दोस्तों यहाँ पे आपका शिक्षा शास्त्र का क्वेश्चन दिया हुआ है, अगर आपको इस क्वेश्चन का हेडिंग बनाना होगा या फिर अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर लिखना होगा तब आप क्या करेंगे, सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ेंगे, पढ़ करके समझेंगे, उसके बाद दूसरे स्टेप में क्वेश्चन के अंदर पॉइंट को देखेंगे और तीसरे स्टेप में पॉइंट को लेकर के हेडिंग बनाएंगे। तो आज दोस्तों बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं और प्रश्न का हेडिंग बना करके देखते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपका प्रश्न दिया हुआ है, शिक्षा शास्त्र से आप क्या समझते हैं, विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। यानी कि क्वेश्चन के अंदर कह रहा है कि शिक्षा शास्त्र क्या होता है, शिक्षा शास्त्र से आप क्या समझते हैं, शिक्षा शास्त्र को विस्तार पूर्वक समझाइए। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोगों ने सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ करके समझ लिया कि क्वेश्चन के अंदर कह रहा है कि शिक्षा शास्त्र क्या होता है, शिक्षा शास्त्र से आप क्या समझते हैं, शिक्षा शास्त्र का विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। अब दोस्तों दूसरे स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, दूसरे स्टेप में हम लोग क्वेश्चन के अंदर पॉइंट को देखेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन के अंदर पॉइंट की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका पहला पॉइंट हो जाएगा शिक्षा शास्त्र, क्योंकि दोस्तों क्वेश्चन के अंदर सबसे पहले शिक्षा शास्त्र के बारे में पूछा गया है, इसलिए दोस्तों आपके क्वेश्चन का पहला पॉइंट हो जाएगा शिक्षा शास्त्र और इस क्वेश्चन का मेन पॉइंट भी हो जाएगा शिक्षा शास्त्र। क्योंकि दोस्तों अगर आप शिक्षा शास्त्र को इस क्वेश्चन से निकाल देंगे तो इस क्वेश्चन का कोई मायने नहीं रह जाएगा, इसलिए दोस्तों इस क्वेश्चन का पहला पॉइंट हो जाएगा शिक्षा शास्त्र और इस क्वेश्चन का मेन पॉइंट भी हो जाएगा शिक्षा शास्त्र। अब दोस्तों दूसरे पॉइंट की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आपका दूसरा पॉइंट हो जाएगा शिक्षा शास्त्र से आप क्या समझते हैं, क्योंकि दोस्तों क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है कि शिक्षा शास्त्र क्या होता है, शिक्षा शास्त्र से आप क्या समझते हैं, इसलिए दोस्तों आपका दूसरा पॉइंट हो जाएगा शिक्षा शास्त्र से आप क्या समझते हैं। अब दोस्तों तीसरे पॉइंट की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आपका तीसरा पॉइंट हो जाएगा शिक्षा शास्त्र को विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। तो यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन के अंदर देखा जाए तो आपका टोटल तीन पॉइंट दिया हुआ है जिसका इस्तेमाल करके हम लोग हेडिंग बनाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोगों ने सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ करके समझ लिया, उसके बाद दूसरे स्टेप में हम लोगों ने क्वेश्चन के अंदर पॉइंट को भी देख लिया। अब दोस्तों तीसरे स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, तीसरे स्टेप में हम लोग पॉइंट को लेकर के हेडिंग बनाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का पहला हेडिंग हम लोग क्या लिखेंगे, तो दोस्तों मैं आपसे हर वीडियो में बताता हूँ कि किसी भी क्वेश्चन का पहला हेडिंग या तो परिचय लिखेंगे, या तो परिभाषा लिखेंगे, या तो भूमिका लिखेंगे, या तो प्रस्तावना लिखेंगे। क्योंकि दोस्तों ये शिक्षा शास्त्र का क्वेश्चन है, इसलिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग परिभाषा लिखेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर दोस्तों हम लोग पॉइंट नंबर एक देंगे और यहाँ पर दोस्तों पॉइंट नंबर एक देके हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम लोग इस क्वेश्चन का परिभाषा लिखेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा पहला हेडिंग हो जाएगा परिभाषा।
यानी कि सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग इस क्वेश्चन का परिभाषा लिखेंगे। अब दोस्तों परिभाषा लिखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर दोस्तों पहले हेडिंग के अंदर आपको कम से कम पाँच से छह लाइन में इस क्वेश्चन का परिभाषा लिखना है। और परिभाषा लिखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों आपको दूसरा पॉइंट देना है। और यहाँ पे दोस्तों दूसरा पॉइंट देने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों आपको दूसरा हेडिंग लिखना है। यानी कि आपका जो पहला पॉइंट दिया हुआ है शिक्षा शास्त्र, आपको क्या करना है कि पहले पॉइंट को ले लेना है और पहले पॉइंट को लेकर के दूसरे हेडिंग में आपको लिखना है शिक्षा शास्त्र का शाब्दिक अर्थ। यानी कि जो शिक्षा शास्त्र होता है, शिक्षा शास्त्र का क्या मतलब होता है, शिक्षा शास्त्र का क्या अर्थ होता है, यहाँ पे दोस्तों दूसरे हेडिंग में आपको लिखना है शिक्षा शास्त्र का शाब्दिक अर्थ। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग दूसरे हेडिंग में लिखेंगे शिक्षा शास्त्र का, यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिखेंगे शिक्षा शास्त्र का शाब्दिक अर्थ। यानी कि जो शिक्षा शास्त्र होता है उसका यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, शाब्दिक अर्थ लिखेंगे। अब दोस्तों शाब्दिक अर्थ लिखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों आपको दूसरे पॉइंट के अंदर भी आपको कम से कम दस से बारह लाइन में या फिर आपको जितना भी याद है यहाँ पे दोस्तों आपको दूसरे पॉइंट के आंसर में आपको लिख देना है। और यहाँ पे दोस्तों लिखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों आपको तीसरा पॉइंट देना है। और यहाँ पे दोस्तों तीसरा पॉइंट देने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों आपको तीसरा हेडिंग लिखना है शिक्षा शास्त्र का महत्व। यानी कि जो शिक्षा शास्त्र है उसका हमारे दैनिक जीवन में, आर्थिक जीवन में, सामाजिक जीवन में क्या महत्व है, यहाँ पर दोस्तों तीसरे हेडिंग में आपको लिखना है शिक्षा शास्त्र का महत्व। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग तीसरे हेडिंग में लिखेंगे शिक्षा शास्त्र का, शिक्षा शास्त्र का महत्व। यानी कि जो शिक्षा शास्त्र है उसका क्या महत्व है, यहाँ पे दोस्तों तीसरे हेडिंग में हम लोग लिखेंगे शिक्षा शास्त्र का महत्व। अब दोस्तों तीसरा पॉइंट लिखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों तीसरे पॉइंट के अंदर आपको कम से कम दस से बारह लाइन में या फिर आपको जितना भी याद है यहाँ पे दोस्तों आपको तीसरे हेडिंग के आंसर में आपको लिख देना है। और यहाँ पे दोस्तों लिखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों आपको शिक्षा शास्त्र का महत्व लिखना है। और इसको किस तरीके से लिखना है, तो इसको पॉइंट में लिखना है। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे दोस्तों हम लोग पॉइंट नंबर एक देंगे। और यहाँ पे दोस्तों पॉइंट नंबर एक देके हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे दोस्तों शिक्षा शास्त्र का पहला महत्व लिखेंगे। तो शिक्षा शास्त्र का पहला महत्व क्या है, शिक्षा शास्त्र का लिखेंगे दोस्तों जो हमारा दैनिक जीवन है, हमारे दैनिक जीवन में शिक्षा शास्त्र का क्या महत्व है। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले हम लोग लिखेंगे दैनिक जीवन में, दैनिक जीवन में शिक्षा शास्त्र का महत्व। यानी कि जो हमारा दैनिक जीवन है, हमारे दैनिक जीवन में शिक्षा का क्या महत्व है, शिक्षा शास्त्र का क्या महत्व है। यहाँ पे दोस्तों पहले पॉइंट के अंदर हम लिखेंगे दैनिक जीवन में शिक्षा का महत्व। अब दोस्तों दैनिक जीवन में शिक्षा शास्त्र का महत्व लिखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों पहले पॉइंट के अंदर आपको कम से कम पाँच से छह लाइन में यहाँ पे दोस्तों आपको दैनिक जीवन में शिक्षा का जो भी महत्व है यहाँ पे दोस्तों आपको लिख देना है। और यहाँ पे दोस्तों लिखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों आपको दूसरा पॉइंट देना है। और यहाँ पे दोस्तों दूसरा पॉइंट देने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों शिक्षा शास्त्र का दूसरा महत्व लिखना है। तो यहाँ पर दोस्तों शिक्षा शास्त्र का दूसरा महत्व क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग दूसरा महत्व लिखेंगे आर्थिक जीवन में शिक्षा शास्त्र का महत्व। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग दूसरे पॉइंट के अंदर लिखेंगे आर्थिक जीवन में, आर्थिक जीवन में शिक्षा शास्त्र का महत्व। यानी कि जो हमारा आर्थिक जीवन है उसके अंदर हमारा शिक्षा शास्त्र का क्या महत्व है, यहाँ पर दोस्तों दूसरे पॉइंट के अंदर आपको लिखना है आर्थिक जीवन में शिक्षा शास्त्र का महत्व। अब दोस्तों दूसरा पॉइंट लिखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर दोस्तों दूसरे पॉइंट के अंदर भी आपको कम से कम पाँच से छह लाइन में या फिर आपको जितना भी याद है यहाँ पर दोस्तों आपको दूसरे पॉइंट के आंसर में आपको लिख देना है। और यहाँ पर दोस्तों लिखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर दोस्तों आपको पॉइंट नंबर तीन देना है। और यहाँ पर दोस्तों तीसरा पॉइंट देने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर दोस्तों आपको शिक्षा शास्त्र का तीसरा महत्व लिखना है। तो यहाँ पर दोस्तों शिक्षा शास्त्र का तीसरा महत्व हो जाएगा सामाजिक जीवन में शिक्षा शास्त्र का महत्व।
यानी कि जो शिक्षा शास्त्र है उसका हमारे सामाजिक जीवन में क्या महत्व है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको लिखना है सामाजिक जीवन में, सामाजिक जीवन में शिक्षा शास्त्र का महत्व, यानी कि जो शिक्षा शास्त्र है उसका सामाजिक जीवन में क्या महत्व है। यहाँ पर दोस्तों आपको तीसरे हेडिंग के अंदर लिखना है, तीसरे पॉइंट में सामाजिक जीवन में शिक्षा शास्त्र का महत्व। अब दोस्तों यहाँ पे तीसरा पॉइंट लिखने के बाद आपको क्या करना है, तीसरे पॉइंट के अंदर भी आपको कम से कम छः से सात लाइन में या फिर आपको जितना भी याद है यहाँ पे दोस्तों आपको तीसरे पॉइंट के आंसर में आपको लिख देना है। और यहाँ पे दोस्तों लिखने के बाद आपको क्या करना है, आगे अगर आपको शिक्षा शास्त्र का और भी महत्व पता है तो यहाँ पे दोस्तों आपको पॉइंट नंबर चार, पॉइंट नंबर पाँच इस तरीके से करके आपको लिख देना है। नहीं पता है तो आपको तीन पॉइंट ही रहने देना है। अब दोस्तों आगे आपको क्या करना है, यहाँ पर दोस्तों आगे आपको चौथा पॉइंट देना है। और यहाँ पर दोस्तों चौथा पॉइंट देने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर दोस्तों आपको चौथा हेडिंग लिखना है शिक्षा शास्त्र की विशेषता, यानी कि जो शिक्षा शास्त्र होती है उसकी क्या विशेषता होती है। तो यहाँ पर दोस्तों चौथे हेडिंग में हम लोग लिखेंगे शिक्षा शास्त्र की, यहाँ पर दोस्तों हम लोग लिखेंगे शिक्षा शास्त्र की, शिक्षा शास्त्र की विशेषता, यानी कि जो शिक्षा शास्त्र है उसकी क्या विशेषता है। यहाँ पे दोस्तों चौथे हेडिंग में हम लोग लिखेंगे शिक्षा शास्त्र की विशेषता। अब दोस्तों शिक्षा शास्त्र की विशेषता लिखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों चौथे हेडिंग के आंसर में आपको कम से कम दस से बारह लाइन में या फिर आपको जितना भी याद है यहाँ पे दोस्तों आपको चौथे हेडिंग के आंसर में आपको लिख देना है। और यहाँ पे दोस्तों लिखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों आपको पांचवा पॉइंट देना है। और यहाँ पे दोस्तों पांचवा पॉइंट देने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों आपको पांचवा हेडिंग लिखना है शिक्षा शास्त्र का कार्यक्षेत्र, यानी कि जो शिक्षा शास्त्र है किन किन क्षेत्रों में कार्य करता है उसका कार्यक्षेत्र कौन कौन से हैं। तो यहाँ पर दोस्तों पांचवें हेडिंग में हम लिखेंगे शिक्षा शास्त्र का कार्यक्षेत्र। तो यहाँ पर दोस्तों पांचवा हेडिंग हो जाएगा शिक्षा शास्त्र का, यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिखेंगे शिक्षा शास्त्र का कार्यक्षेत्र, यानी कि जो शिक्षा शास्त्र है किन किन क्षेत्रों में कार्य करता है, यहाँ पे दोस्तों हम लोग शिक्षा शास्त्र के कार्यक्षेत्र के बारे में लिखेंगे। अब दोस्तों शिक्षा शास्त्र का कार्यक्षेत्र लिखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों आपको पांचवें हेडिंग के अंदर आपको कम से कम दस से बारह लाइन में या फिर आपको जितना भी याद है यहाँ पे दोस्तों आपको पांचवें हेडिंग के आंसर में आपको लिख देना है। और यहाँ पे दोस्तों लिखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों आगे आपको छठा पॉइंट देना है। और यहाँ पे दोस्तों छठा पॉइंट देने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों आपको अगला हेडिंग लिखना है शिक्षा शास्त्र की उपयोगिता, यानी कि जो शिक्षा शास्त्र है उसकी क्या उपयोगिता है। यहाँ पे दोस्तों छठे हेडिंग में आपको लिखना है शिक्षा शास्त्र की उपयोगिता, यानी कि जो शिक्षा शास्त्र है उसकी क्या उपयोगिता है। यहाँ पे दोस्तों हम लोग छठे हेडिंग के अंदर लिखेंगे शिक्षा शास्त्र की उपयोगिता। अब दोस्तों शिक्षा शास्त्र की उपयोगिता लिखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों आपको छठे हेडिंग के अंदर भी आपको कम से कम दस से बारह लाइन में या फिर आपको जितना भी याद है यहाँ पे दोस्तों आपको छठे हेडिंग के आंसर आपको लिख देना है। और यहाँ पे दोस्तों लिखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों आपको देखना है कि क्वेश्चन के अंदर जो भी पॉइंट दिया हुआ था क्या आपने उन पॉइंट को लेकर के सभी हेडिंग बना लिया। तो यहाँ पे दोस्तों क्वेश्चन के अंदर जो भी पॉइंट दिया हुआ था हम लोगों ने सभी पॉइंट को लेकर के यहाँ पे दोस्तों हम लोगों ने सफलतापूर्वक हेडिंग बना लिया। अब दोस्तों क्वेश्चन के अंदर कोई भी पॉइंट नहीं बचा है तो लास्ट में हम लोग क्या करेंगे, लास्ट में दोस्तों जब कोई पॉइंट नहीं बचता है तो लास्ट में हम लोग क्या करते हैं, लास्ट में दोस्तों हम लोग क्वेश्चन का क्या करते हैं, लास्ट में दोस्तों हम लोग निष्कर्ष लिख देते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, सातवां पॉइंट देंगे और यहाँ पे दोस्तों सातवां पॉइंट देके हम लोग क्या करेंगे, लास्ट में दोस्तों हम लोग इस क्वेश्चन का निष्कर्ष लिख देंगे। और यहाँ पे दोस्तों निष्कर्ष लिखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों आपको कम से कम छह से सात लाइन में या फिर आपको जितना भी याद है यहाँ पे दोस्तों आपको सातों पॉइंट के आंसर में आपको लिख देना है। तो इस तरीके से दोस्तों आपका जो क्वेश्चन दिया हुआ था शिक्षा शास्त्र से आप क्या समझते हैं, विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोगों ने सबसे पहले क्वेश्चन का परिभाषा लिख लिया, उसके बाद दूसरे हेडिंग में हम लोगों ने शिक्षा शास्त्र का शाब्दिक अर्थ लिखा, उसके बाद तीसरे हेडिंग में हम लोगों ने शिक्षा शास्त्र का महत्व लिखा, और यहाँ पे दोस्तों हम लोगों ने शिक्षा शास्त्र का तीन महत्व लिखा, और यहाँ पे दोस्तों चौथे हेडिंग में हम लोगों ने शिक्षा शास्त्र की विशेषता लिखा, और यहाँ पे दोस्तों पांचवें हेडिंग में हम लोगों ने शिक्षा शास्त्र का कार्यक्षेत्र लिखा, और यहाँ पे दोस्तों छठे हेडिंग में हम लोगों ने शिक्षा शास्त्र की उपयोगिता लिखा, और लास्ट में जब कोई पॉइंट नहीं बचा तो लास्ट में हम लोगों ने क्या किया, लास्ट में हम लोगों ने निष्कर्ष लिखा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।